नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का NTF channel में स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं लेके आया हूँ बहुत ही सुंदर वीडियो जो कि आपने देखा होगा cooking dress और जो कैप किस तरीके से बनाया जाता है, उस कैप को हम आज आपको दिखाएंगे किस तरीके से बनाया जाता है। ये देखिए, हमने फोल्ड किया है 10 इंच में और बीच से इसे फोल्ड कर लेंगे। फिर हम ये देखिए, ये हमने फोल्ड कर लिया है। अब इसको हम 10 इंच नापेंगे। दस दस करके हमने इसका राउंड बना लिया है और इस तरीके से बड़े ही प्यार से cutting कर देंगे इसकी। अभी हमारा गोल राउंड में बन चुका है, गोल आकार है इसका पूरा। ये देखिए, अब इसको हमने फोल्ड कर दिया है। अब बैक में जो हम कट लगाएंगे इसका एक तरफ 2 इंच का, ये देखिए 2.5 इंची पर हमने कट लगा दिया इसका। ये कट लगाने के बाद में अब इसके लिए जो हम नीचे पट्टी रखेंगे, इसे पक्का करेंगे, वो पट्टी निकालेंगे। ये देखिए पट्टी निकाल ली इसमें। अब जो सिर का नाप लेंगे, क्योंकि जिस पे हम सिर में पहनेंगे तो उसका नाप है हमारा 21 इंच। तो इसकी जो पट्टी लगेगी राउंड में, वो पट्टी निकालेंगे हम। ये पट्टी हमारी थोड़ी सी छोटी पड़ रही है, 21 इंची की पूरी नहीं है, तो हम इस पट्टी को जोंट लगाकर पूरी तैयार करेंगे। ये हमने निकाल ली है 2 इंची की पट्टी, सॉरी 1.5 इंची की पट्टी निकाली हमने। इसी को रखकर एक और पट्टी काट लेंगे जिसका हम जोंट लगाएंगे इसमें। ये देखिए 21 इंची की पट्टी काट लेंगे हम। 21 इंची से थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा रखेंगे जिससे कि हम इसे पक्का करेंगे, फोल्ड करेंगे इसलिए। तो उधर हमने चाक का निशान लगा दिया है, उसके बाद में 21 इंची पर ये निशान लगा दिया और इसके बाद में ये मार्जिन के लिए एक्स्ट्रा जो फोल्ड करेंगे उसके लिए यहाँ से कट कर लिया।
अब इसकी हम आप लोगों को stitching करके दिखाएंगे किस तरीके से। ये देखिए पट्टी जो हमने वो 2 इंची की काटी थी वो पट्टी लगा देंगे और इसमें सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाने के बाद में इसमें जो कट लगा था उसी जगह पर कट लगाएंगे हम। ये देखिए बहुत ही आसान है तैयार करने में। आप अगर ध्यान से हमारी पूरी वीडियो देखेंगे तो आप बहुत ही आसानी से बना देंगे। cooking dress का जो कैप होता है ऊपर पहनने वाला सिर पे, उसकी stitching करके दिखा रहे हैं हम आपको, cutting करके आपको बता ही दी है। अब इसके हम किस तरीके से तैयार करते हैं मशीन पर उस बता रहे हैं। ये तरीके से फोल्ड कर लिए इसे। अब लब की सिलाई लगा लेंगे हम इस पर। और दोस्तों साथ ही साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी वाला बटन दबाकर हमारे चैनल को आगे के लिए प्रेस करें, जिससे कि हम जो भी वीडियो डालें वो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। ये हम लब की सिलाई लगा रहे हैं, इससे हमारी मजबूताई आ जाएगी, बहुत फिनिशिंग आएगी, अच्छा लगेगा देखने में। ये देखिए अब अंदर वाली जो पट्टी है उसे भी हम पक्का कर लेंगे। आप शुरू से एंड तक हमारी वीडियो देखें, कट करें नहीं, जिससे कि हम जो भी आपको बता रहे हैं वो आप मिक्स कर दें तो एक भी चीज़ मिस ना करने पाएँ। इस वजह से हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप शुरू से एंड तक वीडियो देखें। कट करके देखोगे तो आपको थोड़ी बहुत चीज़ हमारी शायद है मिस कर दो और आपको समझ में ना आ पाए। तो ये देखिए हमने फोल्ड कर दिया है। फोल्ड करने के बाद में हम सिलाई लगा देंगे इसमें और ये हमारा हो गया पक्का एकदम। ये देखिए थोड़ी सी इस पर सिलाई लगाएंगे हम, जिससे कि ये इधर उधर ना निकले। ये देखिए अब इसमें मेन चीज़ है हमारी कुटका। सेंटर पे कुटका लगाने हैं हमें। ये देखिए फोल्ड कर लिया हमने। एक सेंटर ये हमारा कट वाला है और दूसरा सेंटर सामने वाला है, इस पर हम कट लगा देंगे। इस चीज़ का बहुत खास कर कर आपको लोगों को ध्यान देना है। अगर आप कुटका नहीं लगाएंगे तो आप इसका सेंटर आउट कर देंगे और प्लेट कम बड़ कर देंगे और वो फिनिशिंग आएगी वो नहीं आ पाएगी। ये देखिए कुटका लगा लिया हमने चार, एक तरफ जो कट लगा हुआ है उसके सामने कुटका और इधर उधर कुटका। अब ये पट्टी हम बना रहे हैं, इसमें जो हम बता रहे थे आपको थोड़ी सी छोटी पड़ रही है, इसमें हमने जूंट लगा लिया है ये। और जूंट लगाने के बाद में इसके भी हम कुटका लगाएंगे। एक तरफ तो ये जूंट ही है ये जोंट हम दिखा रहे हैं आपको, ये जोंट की बात नहीं कर रहे हैं, ये तो हमने जोंट लगाया है, ये वाला जोंट बता रहे हैं। एक तरफ ये जोंट हो जाएगा हमारा, ये हमने पक्का कर लिया। ये देखिए फोल्ड कर लिया, जो एक्स्ट्रा काटा था वो फोल्ड होने के बाद में ये हमारी फिक्स इक्कीस इंची की पट्टी रह जाएगी। इधर से भी फोल्ड फोल्ड कर लिया। अब इनको हम इस तरीके से ये पट्टी बनेगी। अब इसमें हम लगाएंगे कुटका, जिस तरीके से उसमें कुटका लगाए थे उसी तरीके से इसमें लगाएंगे। ये देखिए एक सामने कुटका लगा दिया हमने, ये लो। अब इसको हम फोल्ड करेंगे और ये कुटका लगा देंगे यहाँ पर। अब जितनी कुटकों की गैपिंग है जो हमने कट लगाए हैं, इनमें जितनी गैपिंग है इन्हीं में हमें प्लेट डालनी है। सारी प्लेटें कुटके से कुटका मिलाते चले जाएं, कट से कट मिलाएं। ये हमने सीधा रख लिया है और इसको उल्टा रखेंगे हम। ये सीधा है, जोंट हमारा अंदर की साइड पे नीचे, और इसको हमने उल्टा रखा है, जो मार्जिन है वो ऊपर दिख रहा है। इस तरीके से एकदम सट कर हम सिलाई लगाएंगे और जो मार्जिन को बाहर छोड़ते हुए एक पैर की सिलाई लगाते चले जाएंगे। थोड़ा धागा निकल गया था सुई का, ये हमने डाल लिया है। इसी तरीके से अब हम प्लेटें डालते चले। ये देखिए कुटका से कुटका हम मिला रहे हैं, ये देखिए कट से कट मिला लिया। अब इतना फालतू है ये कपड़ा, अब इसमें हम प्लेटें डालते चले जाएंगे, उसी हिसाब से प्लेटें डालेंगे जो हमारी गैपिंग उसी में ख़त्म हो जाए। जितनी गैपिंग है सारी उसी में हम प्लेटों के ज़रिए से ख़त्म कर देंगे और एक बराबर हमारी प्लेटें आएंगी कुटका के हिसाब से, कट के हिसाब से अगर हम चलेंगे तो। तो दोस्तों साथ ही में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें प्लीज़। दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर हमारी वीडियो आप लोगों को अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और घंटी वाला बटन दबाकर, जिससे कि हम जो भी वीडियो डालें वो सबसे पहले आप तक नोटिफिकेशन पहुंचे, जो कि आप हमारे वीडियो को देख सकें। दोस्तों हम इसी तरीके से नई नई वीडियो बनाते रहते हैं।
हमारी यही कोशिश रहती है कि आप लोगों को हम बड़े ही प्यार से समझाएं और आप लोगों को समझ में आ जाए। और हमारी वीडियो का उद्देश्य यही है कि हम जो भी चीज़ आपको वीडियो के ज़रिए से समझाते हैं वो आप लोगों के समझ में आ जाए और आप उस चीज़ को बड़े ही प्यार से बना सकें। दोस्तों, अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जाएं और उसमें अपना सुझाव डालें और हमसे पूछें। हम आपको जानकारी देने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं और देने के लिए तैयार रहेंगे। दोस्तों, ये देखिए हमने प्लेटें डाल ली हैं, सारी प्लेटें डाल ली हैं। अब हम इसको ये देखिए फोल्ड करेंगे इसे हम। अगर आप एक बार में फोल्ड नहीं कर पाओगे तो इसे एक तरीके से हल्का सा फोल्ड करके और सिलाई लगा सकते हो इसमें, ऐसे करके। ये देखिए इस तरीके से सिलाई लगा दें पूरे में, आपको आसानी हो जाएगी फोल्ड करने में, कोई दिक्कत नहीं आएगी। हमें उम्मीद है दोस्तों आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर आप पुराने हैं तो आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब पहले से ही कर लिया है। अगर आप नए हैं तो प्लीज़ हमारे दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करिए। आप लोगों का प्यार ही हमें इस मुकाम पर लेके आया है और हमारी कोशिश रहती है कि आपका प्यार इसी तरीके से हम लूटते रहें, लेते रहें। ये देखिए फोल्ड करके अब हम इस पर सिलाई लगा देंगे। अब इससे ये सिलाई लगाने में बहुत ही आसानी हो जाती है। थोड़ा फलकता है, वो फलक नहीं पाता है अगर सिलाई पहले से लगा लेंगे तो। अभी हमारा फलकेगा नहीं और आराम से फोल्ड करते हुए चले जाएंगे अब सीधा सीधा। ये देखिए मार्जिन को अंदर करते हुए और हम सिलाई लगा रहे हैं। यूं ही कट जाएगा सफर साथ चलने से, कि मंजिल याद आएगी सफर साथ चलने से। दोस्तों इसी तरीके से सिलाई लगाते हुए हमारा ये कैप तैयार हो जाएगा। इसमें हमारी सिर्फ दो बेल्ट रह जाएंगे। इसमें आप चाहें तो एक बटन लगा सकते हैं या हुक लगा सकते हैं, या इसमें जो स्टेप लगाते हैं वो स्टेप लगा सकते हैं। हमने इसमें बेल्ट लगाई हुई है। ये देखिए हमारा तैयार हो गया। अब इसमें सिर्फ बेल्ट लगाने को रह गई है। अभी हम बेल्ट लगाकर आपको दिखाएंगे किस तरीके से इसका लुक बनता है। बहुत ही जल्दी तैयार।
ये देखिए तैयार हो गया है हमारा कैप, बहुत ही सुंदर लगेगा देखने में। अब इसमें बेल्ट रह गई है, वो आपको हम लगाकर इसमें आपको एक फ़ोटो दिखाएंगे किस तरीके से हमने सेट किया है। ये देखिए यहाँ पर हम लगा देंगे निशान लगाकर। तो नमस्कार दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस तरीके से प्यार बनाए रखिए और मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।